Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं सिंगल कलर में एक बहुत ही खूबसूरत केबल्स वाली डिज़ाइन आपके लिए लेकर के आई हूँ। ये बहुत ही सुंदर और सरल डिज़ाइन है। इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जो हम फंदे डालेंगे वो फोर के मल्टीपल्स में डालेंगे और टू फंदे अधिक डालेंगे। यहाँ मैंने ट्वेंटी टू फंदे डाले हैं। डिज़ाइन की फ़र्स्ट रो में जो कि राइट साइड से है, पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे। इसके बाद ये जो चार फंदे हैं इनमें केबल पड़ेगी। पहले इन दो फंदों में केबल बनाएँगे। ये वो जो दूसरे नंबर का फंदा है, इस फंदे को हम पहले बिनेंगे। ये दूसरा फंदा है ये, इसको हम पहले बिनेंगे। आगे से एक सीधा, ये इस तरह से एक सीधा बिन लेंगे और इसके बाद जो आगे फंदा था इसको हम सीधा बिनेंगे। ये इस तरह से ये फंदे पलट जाएँगे। अब ये जो दूसरे दो फंदे हैं, चार फंदों की केबल बनानी है, पहले दो फंदों की बना ली है। ये जो दूसरे फंदे हैं इनमें पीछे वाला फंदा पहले बिनेगा। ये पीछे वाला पीछे से पहले सीधा बुनेंगे, ये इस तरह से, और फिर आगे से ये जो आगे वाला फंदा है उसको बाद को बिनेंगे। ये इस तरह से केबल बन जाएगी। ये चार फंदों की केबल इस तरह से बनेगी। इसके बाद उनको आगे करेंगे और चार फंदे, ये जो जहाँ चार पहले केबल बनी हुई है उस जगह पर हम चार फंदे उल्टे बनाएँगे, क्योंकि यहाँ डिज़ाइन की जगह एक बार बूटी पड़ने के बाद चेंज हो जाती है, इसलिए जहाँ पर पहले डिज़ाइन थी वहाँ पर अब ये खाली, ये उल्टे फंदे से बना जाएगा और जहाँ पहले खाली फंदे बने हुए थे वहाँ पर अब बूटी बन जाएगी। इस तरह से डिज़ाइन बनेगी। फिर उन पीछे करेंगे, ये जो चार फंदे हैं इन चारों फंदों में यही डिज़ाइन बनेगी। ये जो केबल बनी है ये बनेगी। पहले इन दो फंदों में बनाएँगे। इन दोनों फंदों में बनाने के लिए पहले ये वाला फंदा, जो सेकंड नंबर फंदा है, इसको सीधा बुनेंगे आगे से, ये इस तरह से। फिर पीछे वाला फंदा, जो आगे वाला फंदा है उसको आगे से बुनेंगे सीधा। इस तरह से दोनों फंदे बना बुन करके उतार देंगे। अब ये जो दो फंदे हैं इनमें पहले पीछे वाला फंदा, जो सेकंड नंबर वाला फंदा है, ये चौथे नंबर वाला फंदा, चार फंदों में उसको पहले बुनेंगे और ये जो दूसरा फंदा है, ये तीसरे नंबर वाला फंदा, इसको हम इस तरह से बुनेंगे। इस तरह से केबल बन जाएगी। फिर ऊन आगे करके चार फंदे बनाएँगे उल्टे और फिर इसी तरह से चार फंदे उल्टे बनाने के बाद इसी तरह से ये चार फंदे, तीन और ये चार, फिर इसी तरह से बनाएँगे। ये दो फंदे लेंगे, ये पहले पीछे वाला फंदा बुनेंगे आगे से, ये इसको पहले बुनेंगे और इसके बाद पीछे वाला फंदा बुनेंगे। और इसके बाद ये जो दो फंदे हैं पीछे वाले, इन पीछे वाले फंदे को पहले पीछे से बुनेंगे और आगे वाले फंदे को आगे से सीधा बुनेंगे और लास्ट का फंदा एक उल्टा बना लेंगे। इस तरह से हमें पूरी रो बनानी है। डिज़ाइन की सेकंड रो जो कि रॉन्ग साइड से है, वो उल्टे उल्टे फंदों से बनानी है। इस डिज़ाइन में जितने रॉन्ग साइड से जो भी रो बनेगी वो उल्टे उल्टे फंदों से ही बनाई जाएगी। आगे की रो में डिज़ाइन पड़ेगी जो राइट साइड से है और रॉन्ग साइड की रो पूरी पूरी उल्टे फंदों से ही बनाई जाएगी। डिज़ाइन की थर्ड रो में जो कि राइट साइड से है, पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे ये इस तरह से। पिछली बार जो हमने केबल बनाई थी वो दूसरी तरह से बनाई थी जो फर्स्ट रो में बनी थी, लेकिन जो थर्ड रो में बनेगी इस बार जो पहले बनाई थी उनमें इस तरह से केबल बनी थी और जो अब बनाएंगे हम केबल वो इस तरह से बनेंगी बंद। पहले खिले मतलब खुले मुंह से बनी थी, अब ये बंद मुंह इस तरह से बनेंगी। ये देखिए ये खुली हुई है और जब अब हम बनाएंगे तो दूसरी तरह से बनाएंगे। चार सिलाई में ये डिज़ाइन बनती है, दो सिलाई हमने बना ली है। अब दो सिलाई में जो केबल हम बनाएंगे वो बंद होती हुई केबल बनाएंगे। इसके लिए हम क्या करेंगे कि पहले हम ये पी दो फंदों में, दो दो फंदों में केबल बनती है, दो फंदों की एक बनेगी, दो फंदों की एक बनेगी। इस बार जो है हम ये जो दो फंदे हैं इनमें पीछे वाला फंदा पहले पीछे से सीधा बुन लेंगे, ये इस तरह से, और इसके बाद ये आगे से सीधा बुनेंगे। इस तरह से बुनेंगे तो ये देखिए ये केबल इस तरह से हो जाएगी। ये फंदा गिर गया है, इसको हम उठा लेते हैं। ये तीसरे नंबर का फंदा, ये ये तीसरे नंबर का फंदा हमने उठा लिया है। ये देखिए ये इस तरह से ये अंदर की तरफ ऐसे हो गई है केबल। अब जब हम बनाएंगे ये जो दूसरे बचे हुए दो फंदों में बनाएंगे उसमें पहले ये हम आगे वाली जो ये सेकंड नंबर की का फंदा है इसको इसको पहले बुनेंगे सीधा इस तरह से, ये इस तरह से जैसे पहले हमने पहले वाली आगे वाली बनाई थी उस तरह से बनाएंगे, और फिर ये वाली इस तरह से, इस तरह से ये देखिए केबल का मुंह बंद हो जाएगा। पहले खुला हुआ मुंह था इसका, देखिए दोनों खिले खुले हुए थे और इस बार अंदर की तरफ बंद होते हुए दिखाई दे रहे हैं। फिर इसके बाद हम ऊन आगे करेंगे और चार फंदे उल्टे बिन लेंगे। एक जगह केबल की डिज़ाइन बनती है और एक जगह चार फंदे हम उल्टे बिन करके खाली जगह एक छोटा सा बॉक्स ऐसा बना लेते हैं। ये चार हमने फंदे उल्टे बिन लिए। फिर उसी तरह से केबल बननी है, पहले पीछे वाले फंदे की बनाई जाएगी। जो केबल हम यहाँ पर पहले बनाते थे वो केबल आगे बनेगी और जो केबल हमने आगे बनाई थी वो पीछे बनाई जाएगी। तो पीछे जिस तरह से हमने बनाई थी वो पहले आगे बनेगी इस बार। तो पीछे से पहले एक फंदा लेंगे और उसके बाद ये फंदा आगे की तरफ कर देंगे। ये इस तरह से केबल बन जाएगी। और इस बार जो है, इस बार की जो केबल बनेगी, जो दूसरे वाले फंदों से बनेगी, उसमें पीछे वाला फंदा पहले आगे से लेंगे और ये फंदा पीछे से लेंगे। इस तरह से ये केबल बन के तैयार हो जाएगी। फिर चार फंदे उल्टे बनाएंगे, ये चार फंदे उल्टे बनाएंगे। जो हम बॉक्स ऐसा बना रहे हैं उसके लिए चार फंदे उल्टे बनाएंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। ऊन पीछे करेंगे। अब ये इन दोनों में केबल बनेगी। इस बार केबल पहले पीछे वाले फंदे से बनेगी, पीछे वाला फंदा पहले बुना जाएगा और आगे वाला फंदा बाद को बुना जाएगा, इस तरह से। और इस बार जो दूसरे दो फंदे हैं इनमें पहले आगे वाला फंदा, ये पीछे वाला फंदा बुना जाएगा इस तरह से आगे से, और फिर ये दूसरा फंदा जो है ये बाद को बुना जाएगा, ये इस तरह से। इस तरह से हमें पूरी रो बनानी है। लास्ट का फंदा हम एक उल्टा बना लेंगे। फोर्थ रो पूरी उल्टी उल्टी बनाएंगे, इस तरह से उल्टे उल्टे फंदों से फोर्थ रो बनाएंगे। ये फोर रो बिन करके मैंने एक बार केबल की डिजाइन बना ली है। अब दोबारा जब हम बनाएंगे तो यहाँ जगह चेंज हो जाएगी। जो ये बॉक्स बना रहे हैं वो इस साइड में आ जाएगा और ये जो बॉक्स की जगह है यहाँ पर केबल बनने लगेंगी। डिज़ाइन की फिफ्थ रो में पहला फंदा हम स्लिप करेंगे और इसके बाद चार फंदे हम ऊन आगे करके उल्टे उल्टे बिन लेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमारी डिज़ाइन की जगह चेंज हो गई। यहाँ पर पहले केबल बनी थी, अब यहाँ पर केबल नहीं बनेगी। ये चार उल्टे बना लेंगे। अब जो चार बॉक्स वाले डिजाइन बॉक्स बना हुआ था जहाँ पर, वहाँ पर हम केबल बनाएंगे। तो इन दो फंदों में पहले केबल बनाएंगे, पहले इस तरह से बनाएंगे। ये पहले जो केबल नीचे की बनाई जाती है, दो, दो बार में चार सिलाई में एक केबल पूरी होती है, तो जो पहली वाली सिलाई में बनाई जाती है वो इस तरह से बनाई जाती है। पहले सेकंड नंबर का फंदा आगे से बुनते हैं और फिर पहला, पहला वाला फंदा इस तरह से बुनते हैं, और इसके बाद ये पहले पीछे वाला फंदा बुनते हैं और फिर ये आगे वाला फंदा। सब सीधे ही बुने जाएंगे, लेकिन इस तरह से बुने जाएंगे। फिर चार फंदे हम उल्टे बिन लेंगे। ये चार फंदे उल्टे बिन लेंगे, क्योंकि यहाँ पर जगह चेंज हुई है, इसलिए चार फंदे उल्टे बिन लेंगे। फिर उन पीछे करके ये चार फंदों में केबल बनाएंगे। पहले ये आगे वाले फंदे से बनाएंगे, ये पहले पीछे वाले फंदे से बनाएंगे, सेकंड नंबर के फंदे से पहले उसको बिनेंगे, फिर आगे वाला फंदा बिनेंगे। और फिर ये जो दूसरे पीछे वाले, ये पीछे वाले दो चार दो फंदे हैं, उनमें पीछे से पहले पीछे वाले फंदे को बिनेंगे पीछे से, और फिर आगे वाले फंदे को आगे से बिने सीधे ही जाएंगे। इसी तरह से हमें पूरी रो बनानी है। सिक्स रो मैंने पूरी उल्टी बिन ली है। सेवेंथ रो में पहला फंदा हम स्लिप करेंगे और उसके बाद के चार फंदे हम उल्टे उल्टे बिन लेंगे। ये चार फंदे मैंने उल्टे बिन लिए, दो तीन और ये चार। इस बार फिर उन पीछे करेंगे और इस बार केबल की डिजाइन जो पहले सिलाई में थी उस तरह से नहीं बनेगी, दूसरी तरह से बनेगी। इस बार पहले हम पीछे वाला फंदा बिनेंगे और फिर आगे वाला फंदा बिनेंगे।
और इन दो फंदों में पहले आगे वाला फंदा बिनेंगे ये, और फिर पीछे वाला फंदा बिनेंगे। ये इस तरह से बनाएंगे। इसके बाद चार फंदे हम उल्टे बनाएंगे। ये चार फंदे हम उल्टे बनाएंगे। फिर ध्यान से देख लीजिए हमने कैसे दूसरी बार बनाया है। ये केबल नीचे वाली लाइन में, फर्स्ट लाइन में दूसरी तरह से बनता है, थर्ड लाइन में दूसरी तरह से बनता है। तो ये देखिए, ये पहले ये फंदा जो सेकंड नंबर का फंदा है इसको इस तरह से भी, सॉरी, पहले पीछे से इस वाले फंदे को बिनेंगे, पीछे वाले फंदे को ये, और फिर आगे वाले फंदे को बिनेंगे इस तरह से। और इसके बाद इस वाले में पहले हम इसको बिनेंगे इस तरह से, और फिर ये वाला फंदा, आगे वाला फंदा इस तरह से बिना जाएगा। ये एक बार केबल इस तरह से जाएगा नीचे से, और ऊपर जब केबल बनेगा तो इस नीचे का केबल इस तरह से रहेगा और ऊपर का केबल इस तरह से रहेगा। इस तरह से केबल पलट करके बनेंगे। एट्थ रो मैंने पूरी उल्टी उल्टी बिन ली है। यहाँ पर मैंने आठ रो बनाई हैं। आठ रो बनाने से मेरी दो बार डिज़ाइन कंप्लीट हो गई है। ये डिज़ाइन बहुत ही खूबसूरत है, इसे आप किसी भी knitting प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे लाइक करें, comment करें और शेयर करें। थैंक्स।